Hello viewers, welcome back to my channel best care of women's. Bacchedani ka muh जिस समय खुला रहता है उस समय अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करते हैं, उस समय अगर आप अपना रिलेशन कंटिन्यू रखते हैं तो इससे आप बहुत जल्दी गर्भधारण कर सकते हैं। ये बहुत ख़ास समय होता है जब किसी भी महिला के लिए प्रेगनेंसी कंसीव करना आसान होता है। पर बहुत सारे लोग हैं जिन्हें पता ही नहीं होता कि Bacchedani ka muh कब खुला होता है, कब वो समय होता है जब हमें ट्राई करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप महीने में कभी भी ट्राई करेंगे और आप सोचें कि हम Pregnant हो जाएं, तो ऐसा नहीं होता। कुछ स्पेसिफिक टाइम होता है, कुछ ऐसे fertile days होते हैं जिनमें अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो आपके लिए कंसीव करना बेहद आसान हो जाता है। अगर आप भी अभी तक नहीं जानते हैं कि वो कौन से दिन होते हैं महीने के, कब Bacchedani ka muh खुला रहता है महिला के शरीर में और कब आपको ट्राई करना चाहिए ताकि आप जल्दी से जल्दी गर्भधारण कर सकें। चलिए हम बताते हैं इस वीडियो में। सारी जानकारी बेहद खास होगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। अच्छा लगे तो आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको अगली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। बच्चेदानी के जो मुंह खुलने का जो सही समय होता है वो होता है आपकी पीरियड साइकिल के अनुसार। आपकी पीरियड साइकिल कितने दिन की है इस पे डिपेंड करता है कि आपके महीने में कौन से दिन होंगे जब आपका Bacchedani ka muh खुलेगा। जैसे कि अगर किसी महिला की जो पीरियड साइकिल है वो 25 से 30 दिन के बीच की है। पीरियड साइकिल का मतलब कि आपके महीने में कितने दिन पे के गैप पे आपके पीरियड आते हैं। पिछले महीने जिस दिन जिस तारीख को पीरियड आए थे और इस महीने जिस तारीख को पीरियड आए हैं उसके बीच में कितने दिन का गैप है आप उसे गिन लीजिए। अगर डेट फिक्स है, ऊपर नीचे नहीं होती है, तो यही आपकी पीरियड साइकिल है। तो अगर आपकी पीरियड साइकिल 25 से 30 दिन के बीच की है तो आपका जो fertile days होगा, जो आपके बच्चेदानी के मुंह खुलने का समय होगा, वो आपके पीरियड के फर्स्ट डे से जब आप काउंट करेंगे तो पीरियड के तेरहवें दिन से, मतलब जो थर्टीन डे होगा आपके पीरियड का, तेरह दिन से बीस दिन के बीच का होगा। मतलब ओवरऑल एक हफ्ते का ये समय होगा। पीरियड के थर्टीन डे से ट्वेंटी डेज़ के बीच का जो ये गैप है सात दिन का, यही आपके बच्चेदानी के मुंह खुलने का समय है, यही आपका fertile days है। इसमें अब आपको एक दिन छोड़ करके एक दिन अपना रिलेशन कंटिन्यू रखना है। इससे क्या होगा कि जिस भी दिन आपकी ओवरी से एग रिलीज़ होके फैलोपियन ट्यूब में आएगा, बच्चेदानी का तो मुंह ऑलरेडी खुला ही हुआ है इस दौरान, जब आप रिलेशन कंटिन्यू करेंगे तो एग और स्पर्म का मीट होगा और वो जो फर्टिलाइज्ड एग है वो जा कर के यूट्रस में इम्प्लांट हो जाएगा और बहुत आसानी से आपका सक्सेसफुल इम्प्लांटेशन हो जाएगा। तो ये बेस्ट टाइम होता है जब आप कंसीव करने के लिए इस टाइम पे रिलेशन बनाते हैं और जल्दी से जल्दी गर्भधारण कर सकते हैं। तो आपकी पीरियड साइकिल कैलकुलेट करिए और ये जो महीने के जो बीचों बीच के एक हफ्ते का समय होता है, आपकी जिस डेट पे आपका पीरियड आया है उससे आप काउंट कर लीजिए।
तेरह से बीस दिन के बीच का जो भी ये समय है, इसमें आप अपना रिलेशन कर सकते हैं। अगर आपकी पीरियड साइकिल पच्चीस दिन की है, तीस दिन की है, बत्तीस दिन की है, तो ये टाइम आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए मिलते हैं खास वीडियो में किसी नई और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और Best Care Of Women's देखते रहिए। Bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. नमस्कार।